दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ऐप को अपने फ़ोन में kisi Bhi App Ko disable karne se kya hota hai। ठीक है, जब आप किसी भी ऐप पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे ऐप इन्फो में जाते हैं तो आपको डिसेबल का एक ऑप्शन मिलता है। इस पे क्लिक करके डिसेबल करने से होता क्या है, आपको फ़ोन में बहुत सारे ऐप्स जो हैं वो प्री इंस्टॉल्ड मिलते हैं। कुछ सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं, कुछ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं जो पहले से ही आपको पड़े हुए फ़ोन में मिलते हैं, जिनको आप अनइंस्टॉल मतलब अपने फ़ोन से डिलीट नहीं कर सकते। ओके, तो उन ऐप्स को आप डिसेबल कर सकते हैं। अब डिसेबल करने से होगा क्या, आप अगर kisi Bhi App Ko disable करते हैं तो वो आपके फ़ोन से गायब ही हो जाएगा, हट जाएगा आप कह लीजिए एक हिसाब से। ठीक है, आपको कहीं पर भी उसका आइकन नहीं दिखेगा, आप उसको यूज नहीं कर सकते। ठीक है, तो वो एक हिसाब से आप मान लीजिए डिलीट ही हो जाता है, मतलब एक्चुअल में डिलीट नहीं होता है, बट वो आपके फ़ोन से पूरी तरह से एक तरह से आप कह लीजिए गायब हो जाता है, बट वो आपकी मेमोरी में जो है वो रहता है। आप अगर चाहें तो बाद में उसको फिर से इनेबल कर सकते हैं। इनेबल जैसे ही करेंगे तो फिर वो फिर से आपके फ़ोन में वापस आ जाता है। बट जब आप किसी ऐप को अनइंस्टॉल करते हैं तो वो कंप्लीटली आपके फ़ोन से जो है वो डिलीट ही हो जाता है। दोबारा लाने के लिए आपको उसको फिर से इंस्टॉल करना पड़ता है, अपने फ़ोन में डाउनलोड करना पड़ता है गूगल प्ले स्टोर से। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।